राकेश जी, आपका क्वेश्चन है कि हमारी कोई भी मनोकामना पूरी क्यों नहीं होती, ऐसा क्या करें जिससे मनोकामनाएं पूर्ण हो। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मनोकामना आपकी है क्या। अगर आपकी मनोकामना आपकी conscious mind, subconscious mind and super conscious mind के साथ से अगर आप मनोकामना मांग रहे हैं तो वो पूरी होगी, और मैं आपको उपाय बताऊंगा कि उस मनोकामना को कैसे पूरी करना है और आपको थोड़ा धैर्य भी रखना होगा। होता क्या है कि एक व्यक्ति है, मनोकामना लिखता है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाए। आजकल वही हो रहा है, अफर्मेशंस देते हैं कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल रही है, मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल रही है। तो गवर्नमेंट जॉब मिल रही है, अगर मान लो आपके सामने गवर्नमेंट जॉब आके खड़ी हो जाए तो आप उस गवर्नमेंट जॉब का क्या करेंगे? क्यों आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए? वाई? सबसे पहले तो ये होता है कि तुम चाहते क्या हो, उसके बाद क्यों। तुम चाहते क्या हो, तुमने बता दिया कि मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए, तो तुम गवर्नमेंट जॉब क्यों चाहते हो? कुछ लोगों का मानना होता है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी तो मेरा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व हो जाएगा, मैं अपनी फैमिली के साथ अच्छे से रहूँगा या फिर अपनी फैमिली को एंजॉय कराऊंगा, बस इतने में ही सीमित है। प्रकृति कभी आपको नहीं देगी। कारण, क्योंकि जिस दिन आप अपने बारे में सोचते हैं प्रकृति कभी नहीं देती। प्रकृति जिस दिन आप औरों के बारे में सोचते हैं प्रकृति आपको बहुत देती है। कारण, अब आप अपने बारे में सोच रहे हो कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल जाए या मेरा व्यापार खूब चले, या मेरी ये मनोकामना है कि मेरा व्यवसाय खूब चले, या मुझे जीवन में बहुत सारी सुख सुविधाएं मिले, तो मुझे मिले, तो आप अपने लिए मांग रहे हो, नेचर आपको कभी नहीं देगी, क्योंकि नेचर का लॉ है different, the law of cause and effect, the law of cause and effect. The law of cause and effect का मतलब ये होता है कि जिस चीज को आप इस धरती में डालते हो इफेक्ट उसका अलग होता है। अब इसको समझना हो सकता है कि मुझे समझाने में काफ़ी लंबा समय लग जाए, परंतु जब आप इसे समझ लेंगे तो आपको मनोकामना, जब भी जो मनोकामना होगी बहुत सोच समझ के आप मांगेंगे और आपको वो मनोकामना पूरी भी होगी। 100% अगर पूरी नहीं होगी तो एटलीस्ट 80% तो हो ही जाएगी। कैसे? The law of cause and effect, universe का नियम है कॉज एंड इफेक्ट। अब आप एक आम का बीज जमीन में डालते हैं तो वो आम का बीज क्या सिंगल एक ही आम देता है? नहीं। वो आम का जो बीज है वो ज़मीन में जाता है, पौधा बनता है, फिर एक समय के बाद पेड़ बनता है, फिर ना जाने वो कितने आम पैदा कर देता है। अब उस आम के वृक्ष से हम क्या-क्या कर सकते हैं? उस आम के वृक्ष से हम फल ले सकते हैं, उस आम के वृक्ष से हम हवन कर सकते हैं उस आम के वृक्ष से। हम अपने घर में तोरण जो लगाते हैं, पूजा पाठ में किया जाता है। अब देखिए, एक आम का वृक्ष आपने ज़मीन में डाला और वहाँ से निकला। अब उसी जगह में एक बबूल का वृक्ष आप डालिए, वो भी क्या करेगा, उगेगा। अब उस बबूल के वृक्ष के साथ आप क्या करेंगे, उसी जगह में आप एक धतूरे का वृक्ष डालिए, बीज डालिए, तो धतूरे का बीज जब आप डालेंगे तो क्या निकलेगा। तो everything is cause and effect. तो जो आप डालते हैं वो आपको कई गुना जा कर के मिलता है। जिस दिन आपने ये सोचा कि मेरे साथ ऐसा हो जाए, मेरे परिवार के साथ ऐसा हो जाए, ये मेरी मनोकामना है, यूनिवर्स कभी पूरा नहीं करेगी। क्यों नहीं करेगी, इसका कारण मैं आपको बताता हूं। आप देख लीजिए इस दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, कितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, चाहे आप बिल गेट्स को ले लीजिए, चाहे आप किसी भी चीज़ को ले लीजिए, उन्होंने दूसरों के बारे में सोचा। दूसरों के बारे में कैसे सोचा? सर्विस इज द बेस्ट. मैं ऐसी सर्विस दूंगा तो मुझे उसके बदले में पैसे मिलेंगे। यहाँ पर कारण क्या है कि भगवान कृष्ण ने कहा था कर्म करो, फल की चिंता मत करो, फल तो मैं तुम्हें दे ही दूंगा। होता यह है कि हम हमेशा अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में सोचते हैं। जिस दिन आप समाज के बारे में, जिस दिन आप अपने सोसाइटी के बारे में, अपने शहर के बारे में, अपने देश के बारे में सोचेंगे, उस दिन आप देखोगे कि आपको जो आपकी मनोकामना है वो पूरी हो जाएगी। अब यहाँ पर बात आएगी कि सर कुछ समझ में नहीं आया आप जो कह रहे हो। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। अब आप मान लीजिए आपकी एक इच्छा है कि मुझे एक गवर्नमेंट जॉब मिले। ये आपने कह दिया कि मेरी एक इच्छा है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब मिले या मिल रही है, ठीक है। तो गवर्नमेंट जॉब आपको क्यों दी जाए? सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्यों दी जाए। आप अपना, आप अपने बस वो गवर्नमेंट जॉब करोगे, आप अपने घर का, अपने फैमिली के लिए हेल्प करोगे? नहीं। गवर्नमेंट जॉब अगर मुझे मिलती है, पर्टिकुलर आप कहते हैं कि मैं शिक्षाकर्मी में जाना चाहता हूँ, तो शिक्षाकर्मी में जाना चाहता हूँ तो आप डिसाइड करिए कि मुझे एक बेहतरीन शिक्षक बनाया जा रहा है या मैं एक बेहतरीन शिक्षक बन रहा हूँ जिससे मैं हजारों लोगों को बेहतर ज्ञान दूंगा। अपने इस ज्ञान का प्रयोग करके, अपने इस नॉलेज का प्रयोग करके हजारें हजारों विद्यार्थियों को शिक्षित करूंगा। मेरा ये उद्देश्य है। तब आप देखो कि आपको जॉब लगती है कि नहीं लगती है। क्यों होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि मैं एक बिजनेसमैन हूं, तो जब आप एक बिजनेसमैन हैं, सपोज आपका व्यवसाय है सोना चांदी का, तो मेरा, मेरी जो ज्वेलरी है वो हज़ारों लोग पहने और उन वो खूबसूरत दिखें, उनके रिलेशनशिप में अच्छी बॉन्डिंग हो, हस्बैंड वाइफ के बीच में रिलेशंस अच्छे हों, तो डिपेंड करता है कि जब आप क्यों 200-300 बार जब आप बोलेंगे ना कि मैं इस काम को क्यों करूं, क्यों करूं, क्यों करूं, क्यों करूं, तो आपको एक जवाब आएगा कि आपको इस काम को इसलिए करना चाहिए। तो जब आप क्यों का आंसर खोज लोगे ना, तो ऑटोमेटिकली आपको नेचर उस रास्ते पर चला देगी। जैसे मैं हूं, मैं हमेशा कहता हूं कि जिन लोगों को मेरी हेल्प चाहिए, मैं आज आप लोगों के साथ लाइव हूं, मैं क्यों अपना समय बर्बाद कर रहा हूं? मैं चाहूँ तो आराम से घर में बैठ सकता हूँ, मैं चाहूँ तो काउंसलिंग कर सकता हूँ, मैं फ्री में क्यों आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर्स दे रहा हूँ? कारण क्योंकि मुझे नेचर ने चुना है कि जो लोग तकलीफ़ में हैं, जो लोग परेशान हैं, उनकी तुम कुछ मदद कर दो, उनके जीवन में कुछ अच्छा ले आओ, तुम्हारी बातों को वो सुने तो उनके जीवन में कुछ अच्छा हो, इसीलिए मैं यहाँ हूँ। तो हमेशा मेरी जो फ्री ऑनलाइन क्लासेस रहती हैं मैं क्यों करता हूँ, और जो लोग करते हैं, और भी जो लोग फ्री में करते हैं, लोगों को ज्ञान देते हैं, वो क्यों करते हैं? उनके अंदर का सबकॉन्शियसली और सुपर कॉन्शियसली ना बाहर आ गया कि मैं इसलिए करना चाहता हूँ। तो दो चीज़ें होती हैं, एक होती है सच्ची भावना से और एक होती है कि लालच की भावना से। तो लालच की भावना से तो आप आगे बढ़ सकते हो एक समय तक, उसके बाद आप डाउनफॉल में चले जाओगे। और सच्ची भावना से जब आप चढ़ते हो तो जो उपाय आप हम किसी को देते हैं वो उपाय काम करते हैं। तो यही चीज़ है कि आपकी मनोकामना पूरी नहीं होती है। दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि मनोकामना पूरी नहीं होने का सबसे बड़ा कारण होता है कि आपका लालच। आप जिस भी मनोकामना को चाहते हो उसमें आपका लालच छुपा होता है। तो लालच जो है, नॉर्मल सब लोग कहते हैं लालच बुरी बला है, मैं कहता हूँ कि बिल्कुल नहीं, लालच बुरी बला नहीं है। लालच जब तक आप करोगे नहीं तब तक आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। अगर आपको लालच नहीं है कि मैं एक BMW car खरीदूं तो ऑब्वियसली आप गाड़ी नहीं खरीद सकते, आप 800 में ही सिमट जाओगे। आपको लालच नहीं होगा कि मेरे पास एक आलीशान घर हो तो ऑब्वियसली आप एक झोपड़पट्टी में ही रहोगे। तो लालच होना ज़रूरी है, परंतु जायज, नाजायज नहीं। लालच का मतलब ये नहीं होता कि आप गलत इंटेंशन से कोई काम करो और वो पूरा हो जाए। आपने नेचर को बताना है कि मुझे ये चाहिए, मैं इसे पाना चाहता हूं, और उस काम पे आप भिड़ जाइए। जब आप निरंतर उस काम को करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे ना, तो आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि जो भी मनोकामना आप मांगते हैं ना, वो तेरह महीने में ही पूरी होती है। ये आप देख लेना, या तो आज से आप एक डायरी, मैं पहले की क्लासेस में मैंने बताया है कि एक गोल्डन पुस्तक लिखिए, गोल्डन बुक लिखिए, जो आप चाहते हो उसको लिखो, कुछ दिन के बाद छोड़ दो। जब आप दो साल के बाद, डेढ़ साल के बाद जब आप उस बुक को उठा के खोलोगे तो आप यही बोलोगे कि यार मैंने दो साल पहले ये लिखा था, आज पूरा हो गया। तो नेचर का एक लॉ है वो तेरह से पंद्रह महीने लगाती है। जो भी आपकी विश होगी, जो भी आपकी मनोकामना होगी, वह मनोकामना तेरह से पंद्रह महीने के अंदर में वो पूरी होगी। और अगर आप उसमें डटे रहे, आप उसमें डटे रहे इन द सेंस आपकी वो मनोकामना मुझे मिल रही है, ये कॉन्फिडेंस आप अंदर से ले आ रहे हो, तो आप धीरे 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 देखोगे कि तेरह महीने या चौदह महीने या पंद्रह महीने में आपने जो सोचा है उस रास्ते तक तो वो आपको पहुंचा देगी। उसके बाद आपको और अच्छे काम करने हैं और चीज़ों को अच्छा बेहतर से बेहतर बनाना है। तो जब आप उसको और बेहतर से बेहतर बनाओगे तो ऑब्वियसली आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो हमेशा याद रखना कि तुम चाहते क्या हो और क्यों चाहते हो, तब आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। ये दो क्वेश्चन है अपनी लाइफ से हमेशा पूछना कि तुम चाहते क्या हो। मैं जब लोगों से ये पूछता हूँ कि तुम चाहते क्या हो, तो वो कहते हैं कि सर मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। मैं ये पूछता हूँ कि तुम क्या चाहते हो, फिर उसके बाद मैं पूछता हूँ, वो बताते हैं कि मैं ये चाहता हूँ। फिर मैं पूछता हूँ क्यों चाहते हो, तो उनके पास जवाब नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि वो क्या चाहते हैं और वो क्यों चाहते हैं। तो जिस दिन आपने अपने आप से बार-बार ये पूछा कि तुम चाहते क्या हो, आपको जवाब आएगा कि मैं ये चाहता हूँ और क्यों चाहता हूँ, तो आपको एक और जवाब आएगा कि तुम ये क्यों चाहते हो। और जिस दिन आपको ये दोनों चीज़ें पता चल गई, उस दिन आपकी मनोकामना भी पूरी होगी, उस दिन आपको सक्सेस भी मिलेगी, उस दिन आपका जीवन आनंदमयी होगा। अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं तो आपके जीवन में खुशियाँ आएंगी, अगर आप व्यापारी हैं, बिजनेसमैन हैं, तो आपको जीवन में अच्छी चीज़ें मिलेंगी। तो सबसे महत्वपूर्ण ये है कि तुम चाहते क्या हो और क्यों चाहते हो, ये आपको ध्यान में रखना है और इस तरीके से ही आपको करना है। यहाँ तक मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं।